नमस्ते friends, welcome back to our channel. अगर आप सोच रहे हो कि चाय के साथ में क्या ऐसा खाया जाए जो बहुत ही हेल्थी हो और बहुत जल्दी बन भी जाए, तो आज हम बनाएंगे Banana chocolate cake जो बहुत जल्दी बन के भी तैयार हो जाता है और ये बहुत टेस्टी भी बनता है। तो चलिए बनाते हैं इसको। इसके लिए हमें कुछ बेसिक प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। पहले हम एक मोल्ड लेंगे और उसको अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। ग्रीसिंग करने के बाद में यहाँ पे मैंने एक you know rap जो पेपर है वो ले रही हूँ। इससे क्या होता है, जो केक होती है वो आराम से निकल आती है। तो इस तरह से कटिंग करने के साथ में हम एक बार फिर से इसको ऊपर से भी ग्रीस कर लेंगे ऑयल के साथ में इसकी अच्छे से। अगर आपके पास ऐसा मोल्ड नहीं है तो आप स्टील का कोई भी घर का बर्तन ले सकते हैं, उसको अच्छे से ग्रीसिंग कर लेंगे। साथ में हम इसको बिना ओवन के बना रहे हैं तो यहाँ पे एक कढ़ाई लेंगे और इसके साथ में ऐसा कोई भी स्टैंड, अगर स्टैंड नहीं है तो आप कोई भी कटोरी उल्टी करके रख देंगे और उसको 10 मिनट के लिए प्री हीट होने के लिए रख देंगे। अब हम अपना Chocolate banana cake का बैटर रेडी कर लेते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे जार लिया है और हमें चाहिए बनाना। बनाना यहाँ पे एक बड़ा बनाना जो है वो मैंने कट करके यहाँ पे मिक्सी में डाल दिया है। इसके साथ में अब डालेंगे हम शुगर। शुगर जो है मैंने यहाँ पे हाफ कप ली है और इसके साथ में लेंगे वन फोर्थ कप ऑयल। और ऑयल के साथ में डालने के साथ ही हम डालेंगे उसमें हाफ कप कर्ड, क्योंकि हम कोई भी egg वगैरह यूज़ नहीं कर रहे हैं उसको फ्लफीनेस के लिए। तो यहाँ पे मैंने कर्ड डाला है और अब इसको एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। अगर आपको जो बनाना है केक में थोड़ा इसके जो बाइट्स अच्छी लगती हैं तो आप इसको फोक की हेल्प से भी मैश कर सकते हैं। लेकिन आ, मेरे बच्चों को ज़्यादा पसंद नहीं है बनाना इस तरीके से, तो उसको तरीका है खिलाने का बच्चों को कि आ, कुछ ना कुछ जो हेल्थी चीज़ है वो उनके टमी में जाती रहनी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से इसका पेस्ट बना लिया है। अब हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और साथ में अब मैं जो है आटे का केक बना रही हूँ, तो यहाँ पे जो है वो मल्टीग्रेन आटा लिया है मैंने एक कप, साथ में डाला है थोड़ा सा बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर और यहाँ पे दो चम्मच कोका पाउडर डाल रही हूँ। अगर आपको डार्क Chocolate Cake पसंद है तो आप तीन चम्मच भी डाल सकते हैं। इसके साथ में हम डालेंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर जो है उससे जो केक की जो होता है अच्छा बन के रेडी होता है। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिएगा, अगर नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। इन सबको करने के साथ में अब अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पे मैं यहाँ पे इसको मिक्स कर रही हूँ और अब ये थोड़ा सा थिक हो गया है तो अब डालेंगे हम इसमें आधा कप दूध। दूध जो है वो नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे है तो, और साथ में एक चम्मच वनीला एसेंस। अगर आपके पास बनाना एसेंस है तो आप वो भी डाल सकते हैं, टेस्ट बहुत और खुशबू अच्छी आती है। तो डालने के साथ में इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, आप देख सकते हैं। और जो केक का जो बैटर है वो एक ही डायरेक्शन में मूव करना होता है हमें। तो यहाँ पे बैटर बन के रेडी हो गया है और जो हमने अब मोल्ड में ट्रांसफ़र करेंगे, हमने इसकी प्रिपरेशन पहले ही करके रख ली थी, तो अब साथ में इसको डाल लेंगे। यहाँ पे हमने मोल्ड में ट्रांसफ़र कर लिया है और डालने के साथ में इसको हम एक दो बार टैप करेंगे ताकि बीच में अगर कोई बबल्स वगैरह होते हैं अच्छे से सेटल हो जाएं। यहाँ पे मेरे पास थोड़े से जो चॉकलेट्स होती हैं वो थी और यहाँ पे मैंने उसको डेकोरेट कर दिया। आपके पास ड्राई फ्रूट्स हो, वॉलनट हो, आप उससे भी ट्राई कर सकते हैं इसको डेकोरेट। तो यहाँ पे जो है हमारा जो कढ़ाई है वो अच्छे से प्री हीट हो गई है। अब हम इसको डाल के 35 टू 45 मिनट्स के लिए मीडियम आंच पर बना लेंगे। और यहाँ पे बीच में एक बार मैंने 30 मिनट्स के बाद देख रही हूँ तो ये रेडी नहीं हुआ है प्रॉपरली, एक बार रीचेक कर रही हूँ। आप देख सकते हैं कि अभी मिडल से अभी रहता है। तो 10 मिनट के लिए और हम इसको पका लेंगे। तो 10 मिनट बाद मैं यहाँ पे फोक की हेल्प से कर रही हूँ। आप देख सकते हैं जो फोक है बिल्कुल क्लीन हो गया है। इसका मतलब जो हमारा जो Chocolate Banana cake है वो रेडी हो गया है। तो यहाँ पे अब हम इसको निकाल कर इसको अच्छे से ठंडा होने के लिए रख देंगे। सेटल जैसे हो जाएगा तो हम इसको मोल्ड से ट्रांसफ़र कर लेंगे अपनी प्लेट्स में। तो यहाँ पे हमारा ये ठंडा हो गया है अच्छे से। अब हम इसको अपने जो प्लेट्स वगैरह में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि जो आराम से ईज़िली निकल जाता है अगर हमने अच्छे से ग्रीसिंग कर रखी हो, और जो रैपर है उससे भी बहुत अच्छे से रिमूव हो जाता है। ये देख सकते हैं कि जो केक है वो हमारा कितना सुंदर तरीके से बनके रेडी हो गया है और कितना फ्लफ़ी भी बन गया है Banana cake. ये केक ना बहुत ही हेल्थी होता है क्योंकि ये बनाना से, फ्रूट से आप इसके अंदर ड्राई फ्रूट्स वगैरह भी डाल सकते हैं। आप चॉकलेट्स कट करके भी इसके अंदर मिक्स कर सकते हैं, उससे भी जो होता है बहुत टेस्ट आता है। आप देख सकते हैं कि कितना ही फ्लफ़ी बना है। तो आप इस Banana cake को ज़रूर बना के देखिएगा और बताइएगा कि आपका Banana cake कैसा बना। एंड अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती हो तो please like, share and subscribe. And मिलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।